नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। दोस्तों, वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे स्पेन वर्सेस इटाली के बीच जो होगा यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप का चैंपियनशिप वीक का तीसरा मैच। दोस्तों, स्पेन ने ना एक मैच खेल के आ रहा है, उसका रिकॉर्ड मैं आपको इस वीडियो में शेयर करूंगा, मेरा ऑब्जर्वेशन भी रहेगा। बट इटाली अपना पहला मैच खेलेगा इस वीक में, तो ये कैसा परफॉर्मेंस दे सकता है इस मैच में। एक बहुत ही अच्छा बराबर लेवल का मैच होना चाहिए। देखो, इंटरनेशनल में इटाली टीम ज़्यादा बेटर है compare to Spain, but T ten के रिस्पेक्ट में एक्सपीरियंस के हिसाब से दोनों ऑलमोस्ट बराबर है। इवन करेंट फॉर्म के हिसाब से मेरे हिसाब से Spain one of the guys भयंकर वाला टीम इस सीज़न में दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने अभी इंग्लैंड इलेवन को हरा के आ रहा है। तो इन डेप्थ वाला ANALYSIS आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, इससे आप एक बेटर टीम क्रिएट कर पाओगे। बट मैं क्या करूँगा, मैं डेमो टीम दूंगा, अपना बेस दूंगा। जैसे कि लास्ट मैच हमारा लिए बहुत ज़्यादा अच्छा था, इवन मिनी ग्रैंड लीग तक हम लोग ने विन किया था, और गाइस थोड़ा चेंजेस किया होगा तो आपने ग्रैंड लीग्स भी विन किया होगा। तो होप ये मैच भी अच्छा जाए। तो आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से टेलीग्राम फटाफट ज्वाइन हो जाओ फाइनल अपडेट के लिए। चाहो तो कमेंट सेक्शन वाला लिंक भी यूज़ कर सकते हो। मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ कि लिंक से ही ज्वाइन होना है एंड बेस्ट होगा डिस्क्रिप्शन। और चाहो तो सर्च एट द रेट लगा के @teamsfdf बिना स्पेस लगाए एग्जैक्ट ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। आता हूँ मैं अभी ANALYSIS में। सात बजे इंडियन टाइम स्टार्ट होगा। वॉइस थोड़ा सा क्रैक आ सकता है क्योंकि फिलहाल जो मेरा तबीयत है ना दोस्तों बहुत ज़्यादा ही ख़राब है, बट स्टिल रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ क्योंकि मैचेस चल रहा है। सात बजे मैच इंडियन टाइम स्टार्ट होगा। एक सौ दस, एक सौ बीस है एवरेज स्कोर, अच्छा हाई स्कोरिंग वेन्यू है और यहाँ पे क्वालिटी क्रिकेट दिखेगा, ज़्यादा स्कोर भी दिखेगा और विकेट भी बहुत ज़्यादा दिखेगा। इटाली से ध्यान दो, दो प्लेयर जो हाईली सिलेक्टेड होना तो चाहिए, प्लेयर अच्छे हैं, रजमनी संधू, अमीर शरीफ, दोनों बॉलिंग करा नहीं रहा है। और इस सीरीज़ में क्या हुआ है, विकेट्स थोड़े से ज़्यादा गिर रहे करेंट रिसेंटली, खास करके अगर देखोगे ग्रुप डी में और अभी फर्स्ट मैच में भी इंग्लैंड इलेवन को गाइस इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग टीम को गाइस इन्होंने ख़राब करके, मतलब स्पेन का बॉलिंग यूनिट विकेट निकाल के आ रहा है। तो इटाली के ऊपर भी प्रेशर रहेगा। इटाली, स्पेन बोलो, इंग्लैंड बोलो, सभी सेम लेवल के क्रिकेट खेल रहे हैं, जहाँ पे हर एक बैट्समैन इनके बड़े बड़े शॉट्स ले सकता है। इवन इटाली का भी नौ दस नंबर वाला बैट्समैन भी बड़े शॉट्स बहुत ईजिली ले लेगा। दोनों बॉलिंग नहीं कराएगा, सिर्फ आपको बैटिंग से पॉइंट देंगे। अगर देखोगे बहुत ही हिट और मिस नेचर की क्रिकेट खेल रहे हैं अमीर शरीफ फिलहाल, बट प्लेयर क्वालिटी वाइज है। रजमनी संधू इनके मुकाबले कम क्वालिटी है, बट ज़्यादा फिलहाल इस सीरीज़ के रिस्पेक्ट में अगर देखोगे कंसिस्टेंट दिख रहा है। बलजीत सिंह एक कंसिस्टेंट प्लेयर है, साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख सकता है, तो इनको छोड़ना रिस्क होगा। पार्ट टाइम बॉलिंग करा लेता है, किसी बॉलर का पिटाई हुआ तो गाइस बलजीत सिंह आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा। और वन डाउन आते हुए बैटिंग अच्छा कर रहा है। उमर गुज्जर या फिर बॉल या फिर बैट कुछ ना कुछ तो करा रहा है बंदा, तो ड्रॉप करना रिस्क हो सकता है, खास करके दो ओवर डाल रहा है।
तो रख सकते हो। बट एक चीज़ इनका अगेंस्ट जाएगा कि पावर प्ले में बॉलिंग डालेंगे और पावर प्ले में ओपोनेंट का बेस्ट बैट्समैन डैनियल डुएल कर ले। I think one of the finest batsman current ECC में है तो वो खेलेंगे तो वो शायद इनका पिटाई कर देंगे बहुत इजीली क्रिश्चियन गलुगमा के मिडल ऑर्डर में हिटिंग करा लेते हैं, साथ ही साथ बॉलिंग दो ओवर करा रहा है तो ड्रॉप कर ही नहीं सकते हो आप। ओनिका अहमद हिटिंग करा लेता है कभी कभार बॉलिंग करता है, हमेशा बॉलिंग करते नहीं है मिडल ऑर्डर बैटिंग है इग्नोर करेंगे। पिदुषा को इग्नोर करेंगे। सिकंदर अब्बास बॉल फ़र्स्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि सिकंदर अब्बास बॉलिंग फ़र्स्ट ना डेथ ओवर डालेगा और वहाँ पे इनको देखो चार, दो, तीन ऐसे विकेट्स इनको डेथ में मिले। जगमीत सिंह जगमीत सिंह मिडिल ओवर में विकेट निकाल सकते हैं, लेफ़्ट आर्म स्पिन बॉलिंग करा लेता है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो कभी कभार इनको शुरू में भी बॉलिंग करा देता है टीम। हसन अली सिर्फ़ और सिर्फ़ पावर प्ले के बॉलर है तो फ़िलहाल मेरे हिसाब से डेफिनेटली गो टू पिक नहीं रहेंगे, बट डिफरेंशियल पिक आप ट्राई कर सकते हो। ओपनिंग बॉलिंग हसन अली, उमर गुजर, जगमीत सिंह, डेथ में सिकंदर अब्बास, अनिक, क्रिश्चियन कलुगमा गए। दोस्तों अनिक अहमद कभी बॉलिंग करते कभी नहीं करते, तो ऐसे बॉलर्स के ऊपर आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हो। इनके पहले के टी टेन के रिकॉर्ड्स है, चाहो तो रिव्यू कर सकते हो। स्पेन से वहीं पे अगर देखोगे तो यासिर अली ने लास्ट मैच में कमाल का बॉलिंग किया, साथ ही साथ बैटिंग से भी पॉइंट दे रहे थे, एक ओवर पावर प्ले में डाला था, एक मिडिल ओवर में। अगर यहाँ पे ऐसा हुआ कि यासिर अली अली पावर प्ले में जो ओवर डाला वो अगर पिटाई खा गया बहुत ज़्यादा तो शायद इनको बाद में ओवर ना मिले, बट ये बॉलिंग से भी तो कॉम्पेंसेट कर सकते हैं ना, तो ऐसे प्लेयर को छोड़ना रिस्क हो जाएगा। डैनियल डुएल कर ले, कंसिस्टेंसी इनका कुछ अलग ही लेवल में चल रहा है। मिडिल ओवर मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए भी इन्होंने बहुत ही अच्छा क्रिकेट खेला, फाइनल में ओपन आया, कमाल खेला, फिर 57 एक बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस देते हुए आ रहे हैं। प्रिंस धीमान सेम बात, specially Prince Dhiman death over में बॉलिंग डाल रहा है तो इसको कैप्टन बनाना बहुत लाजमी है। लॉन बर्न्स एक्सपीरियंस प्लेयर है दोस्तों, लॉन बर्न्स तो लास्ट मैच में बैटिंग किया नहीं था, बट ये बैटिंग भी बहुत कमाल का कर लेता है, तो इसको छोड़ो मत, रखो अपनी टीम में, खास करके ऐसे ऑलराउंडर्स को जो ये बैट या फिर बॉल, ये इनका कुछ ज़्यादा मतलब नहीं है। ए, फिलहाल तो हमजा दर का भी इंपॉर्टेंस घट गया, अगर ऐसे यासिर अली का एक ओवर पिटाई गया तो शायद हमजा दर एक ओवर डाल दे डाल जाए। मोहम्मद कमरान सेम बात जो हसन अली के साथ जाएगा, दोनों प्लेयर तो अच्छे हैं बट दोनों पावर प्ले में बॉलिंग कराएगा, और मैं पावर प्ले के किसी बैट्समैन बॉलर को ले ले नहीं लूँगा। आ, मैं प्रेफर करूँगा जो मिड ओवर के बॉलर है, जैसे कि लास्ट मैच में भी आती वो, वो मोहम्मद डेथ ओवर डाला था एंड एक ओवर शायद अंतिम ओवर डाला था पावर प्ले में, तो ये ऐसे बॉलर्स को मैं हमेशा अपनी टीम में प्रेफर करूँगा जो lower over after power play bowling कर सकता है, क्योंकि उसमें क्या होता है फील्ड खुला रहेगा तो विकेट लेने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इनके पास के रिकॉर्ड है, फिलहाल मैं बहुत ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट करूँगा नहीं। दोस्तों ये रहेगा मेरा फिलहाल टीम। देखोगे तो मैं ज़्यादातर ट्राई किया कि जो अपनी ऑलराउंडर्स है, जो करेंटली इनफॉर्म ऑलराउंडर्स है, उनको अपनी टीम में रखूँ। इनमें से बी सिंह ने लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया था, तो ये एक पॉइंट है जो इसके साथ रोटेशन कर लेंगे। मोहम्मद कमरान, जगमीत सिंह, आतिफ मोहम्मद। मोहम्मद कमरान शायद मैं रोटेट करूंगा आफ्टर टॉस इनका, खास करके अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो इनके किसी बॉलर को यूज़ करूंगा। स्पेशली मैं प्रेफर करूंगा सिकंदर अब्बास को यूज़ करना, अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ जहर पिक हो जाएगा, ठीक है। प्रिंस धीमान हमारे कैप्टन है, लॉन बर्न्स हमारे पास है, असीर अली वाइस कैप्टन फिलहाल डैनियल डोएल कर ले, यहाँ पे ये बंदा भी वाइस कैप्टन अच्छा बनेगा, तो इन दोनों में से किसी एक को लेना है। बहुत ही अच्छे बैट्समैन डैनियल डोएल कर ले या फिर यासिर अली जो कुछ ना कुछ पॉइंट दे जाएगा।
तो ये रहेगा फिलहाल अपडेट, इसको लेने का कुछ मतलब नहीं, आराम से रोटेशन कर लेना। कुछ और अपडेट डेमो टीम वगैरह टेलीग्राम पे शेयर होते रहेगा, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू गाइस, मिलते हैं मैच टाइम पे।